तीखा चटपटा खट्टा ऐसा मजेदार आम का अचार जिसे आप मिनटों में तैयार करेंगे बिना धूप लगाए और खाएंगे साल भर। आम का सीजन है और इन दिनों बाजार में खूब कच्ची कच्ची आमी यानी कच्ची कैरी खूब आ रही है। उन्हें देखते ही लगता है कि कोई तो रेसिपी इसकी बनाई जाए। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हम सभी का फेवरेट आम के अचार की एकदम नई और जबरदस्त टेस्टी रेसिपी, जिसको आप देखते ही बनाएंगे रुक नहीं पाएंगे। ना कोई धूप लगाने की जरूरत है, ना ज्यादा काम, ना ज्यादा सामान। एकदम नए तरीके से जबरदस्त टेस्टी आम का अचार तैयार करेंगे जिसको आप पूरी साल भर स्टोर भी कर सकेंगे। और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ऐसी खास सीक्रेट टिप्स कि आपका कोई भी अचार हो बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और लंबा चलेगा। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। न्यू स्टाइल का सुपर टेस्टी और डिलीशियस आम का अचार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है एक किलो हरी भरी कच्ची कैरी यानी कच्चा आम। ये आप देख सकते हैं कि बाजार में इन दिनों इस तरह की आपको बढ़िया खट्टी वाली आमी जो मिल रही है, बस इस अचार के लिए आपको वही चाहिए। इस तरह की टाइट होती है और बढ़िया खट्टी हो, तभी आपका आम का अचार बढ़िया बनेगा। सबसे खास बात आज के आम के अचार की, कोई धूप नहीं लगानी है, कोई ज्यादा सामान नहीं चाहिए, कोई मेहनत भी नहीं है। और इस आम के अचार को आप मिनटों में तैयार भी कर सकेंगे और स्टोर भी कर सकेंगे लंबे समय के लिए। तो यहाँ देखिए मैंने कच्चे आम को बिल्कुल बढ़िया से धो लिया और धो करके अच्छे से पोंछ लिया। पोंछने के बाद आपको इसको बिल्कुल छिलका नहीं उतारना है, बस डायरेक्ट इसी तरह से हमें इसे कट करना है छिलका सहित। ये लीजिए, मैंने सारी आमी को इस तरह से लंबाई में पतला पतला कट कर लिया है। आज की कटिंग की भी सबसे खास बात है, ये देखिए आपको छिलका नहीं उतारना पड़ा और छिलका आपको बिल्कुल भी सख्त नहीं लगेगा जब आप ऐसे कट करेंगे। ये देखिए लंबे लंबे पतले पतले मैंने स्लाइसेस में कट किया है। आम के अचार की लुकिंग भी बढ़िया आएगी, साथ ही साथ जल्दी से ये नरम हो जाएगा, जल्दी से खटास भी पकड़ेगा और आप जब इसे प्लेट में लेंगे तो आपको वेस्ट भी नहीं होगा। थोड़ी ही क्वांटिटी में आप इजीली इसे एंजॉय कर पाएंगे। ज्यादा बड़े बड़े पीसेस काटो तो ये हो जाता है कि आम का अचार हमने प्लेट में लिया वो वेस्ट हो गया, इतना खाया नहीं गया। लेकिन ये इस तरह से पतले पतले लंबे स्लाइसेस है ना, तो सभी इंजॉय करेंगे, वेस्टेज भी कम होगी। और इस तरह से काटने के बाद आपको आमी को बिल्कुल भी धोना नहीं है क्योंकि हम पहले ही वॉश कर चुके हैं। तो बस इसी तरह से आम का अचार हमें तैयार करना होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। और इस तरह से कैरी को काटने के बाद सबसे पहले इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच हल्दी और साथ ही यहाँ पर इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच नमक। तो नमक थोड़ा ज्यादा कम भी कर सकते हैं, अचार वगैरह में नमक थोड़ा ज्यादा पड़ता है और कच्ची कैरी खट्टी होती है ना, तो नमक सही मात्रा में अचारों में डाला जाता है। और यहाँ पर नमक और हल्दी डालकर अच्छे से आमी को मिक्स कर देंगे। कोई बहुत लंबा छोड़ना नहीं है, जितनी देर में दूसरे काम करेंगे उतनी देर में ही बढ़िया से नमक और हल्दी में जब ये मिक्स रहेगा ना, हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा, तो जल्दी इंस्टेंटली हमारा अचार तैयार हो जाएगा। अच्छा, बाद में जब हमारा अचार पूरा तैयार हो जाएगा ना, तो एक बार थोड़ा टेस्ट कर लीजिएगा, नमक यदि कम लगे तो हम उसको बढ़ा सकते हैं।
और ये लीजिए, सब चीजों को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। चलिए तो बनाते हैं अचार वाला स्पाइस मिक्स यानी सीक्रेट अचार मसाला। तो उसके लिए गैस पर हम चढ़ाएंगे एक पैन और पैन में यहाँ पर मैं सबसे पहले ले रही हूँ दो बड़े चम्मच सरसों। तो ये मैंने बारीक वाली सरसों ली है, आपके पास इससे थोड़ी बड़ी वाली हो तो वो भी यूज कर सकते हैं। सरसों अचार को प्रोटेक्ट करती है फंगस लगने से, तो जरूरी इंग्रेडिएंट होता है अचार का। साथ ही नेक्स्ट इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच जीरा। अब नेक्स्ट इसमें जाएगी दो बड़ा चम्मच हरी वाली सौंफ। सौंफ का टेस्ट अचार में बहुत ही बेहतरीन आता है, तो डालिएगा जरूर। तो दो बड़ा चम्मच मैंने भर के डाली है, बड़ा चम्मच देखिए ये वाला साइज। और एक बड़ा चम्मच जाएगा मेथी दाना, जरूर डाला जाता है आम के अचार में। साथ ही डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच हींग, बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा हमारे अचार में। अच्छा, हींग वगैरह आजकल रेडीमेड वाली उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती, तो मैंने ये एक छोटी चम्मच डाली है। यदि आपके पास वो ओरिजिनल वाली जो रॉ हींग होती है वो हो तो फिर आप थोड़ी कम डालें। अब यहाँ पर इन सभी मसालों को सिर्फ एक मिनट भून लेंगे लो फ्लेम पर, जिससे इनमें से जो भी मॉइस्चर है वो निकल जाए, बढ़िया सी खुशबू आ जाए और जो मसाले में ऑयल होती है ना वो हल्के से एक्टिवेट हो जाए। ऐसा करने से अचार की जो शेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है, जल्दी खराब नहीं होता अचार। ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ज्यादा रोस्ट कर देंगे तो कड़वाहट पे आ जाएंगे, इसलिए लो फ्लेम पर सिर्फ एक डेढ़ मिनट। बहुत ही बढ़िया आवाज आ रही है, इसका मतलब एकदम बढ़िया हमारे मसाले रोस्ट हो गए हैं। इससे ज्यादा इसको बिल्कुल भी ओवर रोस्टिंग नहीं करेंगे, गैस को कर देंगे बंद और इनको होने देंगे ठंडा। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार, ग्राइंडिंग जार में हम ये सारे मसाले डाल देंगे और इसका एक फाइन पाउडर पीस कर तैयार करेंगे। लीजिए, मैंने मसालों को पीस लिया है। ये देखिए इस तरह का आपको फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। तो अचार मसाला हमारा हो गया है रेडी, इसे रखते हैं अलग, देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब गैस पर वापस से वही वाला पैन चढ़ाएंगे, फ्लेम को रखेंगे मीडियम और इसमें डालेंगे एक कप सरसों का तेल। अचार वगैरह सरसों के तेल में ज्यादा टेस्टी बनते हैं और ज्यादा दिन तक चलते हैं, फंगस नहीं लगती है सरसों के तेल की वजह से। सरसों का तेल अचारों को खराब होने से बचाता है क्योंकि इसके अंदर एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं। तो या तो आप सरसों का तेल यूज करें अचार के लिए, या फिर होता है दूसरा तिल का तेल, सिसमे ऑयल, जिसे हम जिंजली ऑयल भी बोलते हैं। सरसों का तेल प्रिजर्वेटिव का काम करता है अचार में। वैसे आप वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन बेस्ट सरसों का तेल या सिसमे ऑयल रहता है अचार के लिए। अब सरसों के तेल को बिल्कुल धुएंदार पहले गर्म करेंगे, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए, साथ के साथ जो पंजेंट स्मेल होती है ना तीखेपन की, वो भी पूरी खत्म हो जाएगी। और ये देखिए ऑयल हो गया है बिल्कुल बढ़िया गरम धुएंदार। तो गैस को कुछ क्षण के लिए बंद कर देंगे और ऑयल का टेम्परेचर थोड़ा सा कम होने देंगे। एकदम गरम तेल में कोई भी चीज नहीं डालेंगे। और जैसे ही ऑयल का टेम्परेचर हल्का सा कम होगा, सबसे पहले इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच सरसों के दाने, क्योंकि सरसों दिखनी भी चाहिए ना अचार में, तभी तो बढ़िया लगेगा अचार। साथ ही डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा। अब जो नेक्स्ट चीज हमारे अचार में जबरदस्त ट्विस्ट लाएगी फ्लेवर का, और वो है लहसुन। तो यहाँ देखिए मैंने दो बड़े चम्मच लहसुन लिए हैं, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। यदि आप लहसुन नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप कर दें और बिना लहसुन डाले आम के अचार को बना सकते हैं। तो यहीं पर डाल देंगे तो कच्चापन लहसुन का निकल जाएगा। बिल्कुल गैस बंद है, मैं सारे काम गैस बंद पे कर रही हूँ क्योंकि तेल पहले से ही गर्म है।
साथ ही यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ अचार की शान सूखी वाली लाल मिर्च। तो यहाँ पर करीब मैंने दस बारह लाल मिर्च ली, उनको तीन भाग में इस तरह कट कर लिया है। बहुत बढ़िया लगती हैं इस आम के अचार में, तो अगर आप पसंद करते हो तो जरूर डालें, वरना जो चीजें जैसे गार्लिक है या लाल मिर्च है इनको आप स्किप भी कर सकते हैं, बिना इसके अचार तैयार कर सकते हैं। सारा फ्लेवर लाल मिर्च का, जितनी चीजें हमने इसमें डाली हैं सब तेल में आ जाएगा, तब हमारा अचार का जो फ्लेवर है सौ गुना और ज्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए इसको होने देते हैं हल्का सा ठंडा, देखते हैं आगे का स्टेप। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से सब चीजें मिक्स हो गई हैं और आप देख सकते हैं जो कैरी है वो पहले से हल्की नरम भी दिख रही हैं। एक बार अच्छे से कर लेंगे मिक्स और अब इसमें डालेंगे बाकी मसाले। तो मसाले में सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर। तो ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर लिया है, इससे अचार में कलर बहुत बढ़िया आ जाएगा लेकिन मिर्च नहीं बढ़ेगी। तो अगर आप रेगुलर वाली डाल रहे हो तो अपने स्वाद के अनुसार एक बड़ा चम्मच ही डालें, क्योंकि उसमें मिर्च होती है ना, इसमें इतनी मिर्च नहीं होती पर कलर बढ़िया देती है ये। नेक्स्ट इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच कलौंजी, जिसे हम मंगरेला भी बोलते हैं। बहुत अच्छी लगती है अचार में। कलौंजी को ना तो भूना जाता है ना पीसा जाता है, अचार में इसी तरह ऊपर साबुत डाला जाता है। और एक छोटी चम्मच डाल रही हूँ अजवाइन। मतलब एक आम के अचार में आपको सारे फ्लेवर आने वाले हैं, लहसुन के अचार का भी, आम के अचार का भी, मिर्च के अचार का भी, मजा आने वाला है इस अचार में। अच्छा, हल्दी नमक हम पहले ही डाल चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हमारा तैयार अचार वाला स्पाइस मिक्स। तो ये यहीं पर इसमें ऊपर डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हमारा तैयार गरम तेल, जो भी हमने तैयार करके रखा था सारा यहीं पर डाल देंगे। और अचार को करेंगे बिल्कुल बढ़िया से मिक्स। मतलब बनाते बनाते वक्त तक ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा जो ये अचार तैयार होता है। ये देखिए इसकी लुकिंग से ही लग रहा है ना जबरदस्त अचार बनाए। जब आप बनाएंगे और खाएंगे तब आप इसका असली टेस्ट जान पाएंगे। चलिए अब इसको इंस्टेंटली खट्टा कैसे करें, तुरंत तैयार कैसे करें, साथ ही साथ लंबे समय के लिए खराब ना हो उसके लिए क्या करें। तो वो सीक्रेट चीज है सिरका यानी व्हाइट विनेगर। व्हाइट विनेगर जो हम चाइनीज खाने में डालते हैं ना, बस ये वही वाला है। सिरके से तुरंत ही अचार खट्टा भी होगा, साथ ही साथ पूरी साल भी ये खराब नहीं होगा। सिरका अचार को फंगस लगने से भी बचाएगा और खटास इंस्टेंटली आ जाएगी, आप तुरंत इस अचार को खा सकते हैं। अगर सिरके की सुविधा ना हो तो फिर यहाँ पर आप चार से पांच नींबू का रस निकाल करके वो यहाँ यूज कर सकते हैं, पर सिरका बेस्ट रहेगा क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। और लीजिए बिना धूप के इंस्टेंटली आम का चटपटा तीखा खट्टा अचार है बिल्कुल तैयार। ये देखिए इसकी लुकिंग, पतले पतले पीसेस काटे थे तो बिल्कुल आप देख सकते हैं जल्दी नरम भी हो जाता है ये। इस तरह बना करके आप इसे लगभग चार पांच घंटे के लिए ढककर छोड़ दीजिए। फिर जो इसमें हमने चीजें डाली हैं उसका पूरा फ्लेवर मर्ज हो जाएगा, जो हमारा अचार है वो भी अच्छे से नरम हो जाएगा, आपको खाकर मजा आ जाएगा। तो आप इसे अभी इंस्टेंटली भी खा सकते हैं क्योंकि हमने सिरका डाला हुआ है, परफेक्ट फ्लेवर है इसका। बेस्ट रिजल्ट आपको चार पांच घंटे बाद मिलेगा।
Perfect.
चलिए तो अब इसको करते हैं स्टोर। तो स्टोर करने के लिए सीक्रेट टिप, हमेशा अचार को आप कांच के जार में ही स्टोर करें, इससे उसकी शेल्फ लाइफ ज्यादा लंबी रहती है। तो इस तरीके का कोई भी आपके पास ऐसा वाला जार हो तो ये ले लीजिए, या कोई कांच का इस तरीके का जार है तो वो ले लीजिए। जार को सबसे पहले मैंने गर्म पानी से धो लिया। धोने के बाद इसको बढ़िया से पोंछ करके सुखा लिया। चाहे तो थोड़ी देर धूप में रख दीजिए या अच्छे से कपड़े से पोंछ दीजिए। जब इसमें बिल्कुल भी नमी ना हो, मॉइस्चर ना हो, तभी आपको इसमें अचार को डालना है। लेकिन उससे पहले एक खास सीक्रेट टिप, आप लीजिए इस तरीके का एक कोयला, जिसे हम चारकोल बोलते हैं। कोयला बहुत ही इजीली मिल जाता है मार्केट में। तो बस कोयले को गैस पर इस तरह जलाइए। जब ये बिल्कुल बढ़िया से जल जाए, मतलब धुआं निकल रहा है ना इसमें से, तो बस इसको आप उतारिए, एक प्लेट पर रखिए, इस पर डालिए थोड़ी सी हींग। ये आपके अचार को इतनी जबरदस्त खुशबू देगा और उसको फंगस लगने से बचाएगा, सड़ेगा नहीं आपका अचार बिल्कुल। इसके ऊपर हम लगा देंगे कांच का जार इस तरह। बस एक मिनट इसी तरह छोड़ दीजिए जब तक इसमें पूरा धुआं समा ना जाए। इससे अचार की खुशबू दुगनी होगी, अचार खराब नहीं होगा, बेहतरीन आपका अचार सालों साल चलता रहेगा। और बस एक मिनट बाद इस तरह हम जार को उठाएंगे। परफेक्ट, प्रॉपर हमारा जार स्टरलाइज हो गया है। अब आप इसमें अचार भर सकते हैं। बस इस तरह बना करके आप भर करके इसे फ्रिज में रख लीजिए। फ्रिज में ये साल भर भी खराब नहीं होगा। बाहर रखेंगे आराम से तीन चार महीने चलेगा, बिल्कुल खराब नहीं होगा। बस अचार लेते वक्त आप ध्यान रखिए, गीली चम्मच मत लगाइए, सूखी चम्मच से अचार निकालिए, बीच बीच में धूप दिखाते रहिए और अचार को हल्का सा उलट पुलट करते रहिए। दूसरी चीज, तेल की मात्रा थोड़ी ज्यादा रखिए, क्योंकि जो तेल है वही प्रिजर्वेटिव का काम करता है और अचार को फफूंद लगने से बचाता है। तो सरसों का तेल जो हमने गर्म किया था, थोड़ा ज्यादा मात्रा में गर्म करके आप थोड़ा ऊपर भी डाल दें, जिससे अचार आपका सुरक्षित रहे लंबे समय तक। और ये देखिए हमारा चटपटा तीखा खट्टा मजेदार अचार, जबरदस्त टेस्ट है इस आम के अचार का। आप ये instant mango pickle इस ट्विस्ट के साथ जरूर ट्राई कीजिएगा। इसमें आपको जो टेस्ट आएगा, आप तीनों वक्त के खाने के साथ इसको खाना चाहेंगे। सब्जी घर में बनी भी ना हो, आप आराम से अपना खाना इससे खा लेंगे। इसका इतना जबरदस्त टेस्ट है। उम्मीद करती हूँ आज की ये स्पेशल आम के अचार की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल cook with parul को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।